Good morning students. Today we will study about articles. अब आर्टिकल बच्चों कितने होते हैं? तीन होते हैं। There are three articles in English, a, an and the. अब टी एच ई द को हम द भी बोलते हैं और दी भी बोलते हैं। अब द कहाँ प्रोनाउंस किया जाता है? जहाँ कॉन्सोनेंट साउंड आए, कॉन्सोनेंट साउंड के आगे हम द प्रोनाउंस करेंगे, और जहाँ पर वावल साउंड आए वहाँ पर हम इसको दी प्रोनाउंस करेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे द टेबल। अब टेबल में टा की साउंड आ रही है बच्चों, ये क्या है? कॉन्सोनेंट साउंड है, तो इसके आगे हम इसको द प्रोनाउंस करेंगे। लेकिन अगर हम लिखेंगे एलिफेंट के साथ, तो एलिफेंट में बच्चों क्या होगा? किसकी साउंड आ रही है? वावल साउंड आ रही है, तो इसके आगे हम इसको प्रोनाउंस करेंगे दी, दी एलिफेंट। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा कि कहाँ पर हमें इसको द प्रोनाउंस करना है और कहाँ पर दी प्रोनाउंस करना है। A and an are called indefinite articles. अब तीन आर्टिकल होते हैं, ए, एन एंड द। तो इसमें जो ए और एन होता है बच्चों, ये इनडेफिनेट आर्टिकल होता है, और जो द होता है ये डेफिनेट आर्टिकल होता है। अब आर्टिकल को रखा कहाँ जाता है बच्चों? आर्टिकल को नाउन के पहले रखा जाता है। जैसे यहाँ पर द टेबल मैंने बताया था, तो टेबल, टेबल यहाँ पर क्या है? नाउन है, और इसके आगे हमने रखा द। इसी तरह एलिफेंट है, एलिफेंट के, एलिफेंट क्या है? नाउन है, और नाउन के आगे हमने रखा दी। तो इस तरह से आर्टिकल जो है हमेशा नाउन के आगे रखा जाता है, या फिर नाउन से पहले कोई एडजेक्टिव है तो वहां हम उस एडजेक्टिव से पहले नाउन को रखते हैं। We can never use a singular countable noun alone. अब क्यों रखते हैं, क्या जरूरी है इनका रखना? तो बच्चों जो सिंगुलर काउंटेबल नाउन होता है, एक वचन जो गिना जाने वाला जो नाउन होता है वो अकेला कभी नहीं आता, उसके साथ कोई ना कोई डिटरमाइनर अवश्य आता है। अब डिटरमाइनर क्या होते हैं? A, an, the, my, any, etcetera, ऐसे बहुत सारे डिटरमाइनर होते हैं जो काउंटेबल सिंगुलर नाउन के पहले आते हैं।
तो आज हम करेंगे ए और एन का यूज। तो सबसे पहले बच्चों, इंग्लिश में 26 लेटर होते हैं। कितने लेटर होते हैं? 26। और हिंदी में कितने लेटर हैं हमारे? 52। अब बच्चों कंफ्यूजन क्या आता है, अब जो हमारी बावन साउंड है वो 26 जो इंग्लिश के लेटर है उनमें ही वो सारी बावन साउंड जो है पाई जाती हैं। तो कंफ्यूजन क्रिएट होता है, एक ही अक्षर की कई साउंड आती है। जैसे ले लेते हैं ए को, तो ए की क्या है, कई साउंड होती है, आ भी होता है, ए भी होता है। तो इस तरह से बच्चों प्रॉब्लम आती है कौन से लेटर के साथ कौन कौन सी साउंड आती है। तो इन 26 लेटर में बच्चों पांच क्या होते हैं, वावल होते हैं, ए, ई, आई, ओ और यू। ये पांच क्या होते हैं, वावल होते हैं। और बाकी जो 21 होते हैं वो सब क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं। तो अब हम करें देखेंगे कि कहाँ पर ए का यूज होगा और कहाँ पर एन का यूज होगा। तो ये काउंटेबल नाउन के साथ तो आता है बच्चों। Singular countable nouns take the indefinite article a an with them. जो सिंगुलर काउंटेबल नाउन होते हैं उनके साथ इनडेफिनेट आर्टिकल ए और एन आते हैं। अब किसके साथ ए आएगा और किसके साथ एन आएगा, तो इसके लिए हमें क्या देखना होगा बच्चों, साउंड को देखना होगा, साउंड को पहचानना होगा। अब जहां पर वावल साउंड आएगी वहां पर हम रखते हैं एन को, और जहां पर कॉन्सोनेंट साउंड आती है वहां पर हम रखते हैं ए को। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम ले, हमने लिया है यहाँ पर अ कार। अब कार, अब ये साउंड देखनी कैसे है, इसके लिए हमें उस वर्ड को हिंदी में लिखना होगा। कार हम हिंदी में लिखेंगे। अब कार हमने लिखा तो पहले, पहला जो लेटर साउंड दे रहा है वो किसको दे रहा है, कॉन्सोनेंट साउंड को दे रहा है, का को दे रहा है। का हमारा क्या है, कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है। हिंदी में भी हम देखेंगे का हमारा व्यंजन है। और जो स्वर होते हैं वो हमारे क्या है, ग्यारह होते हैं। कौन से, पहले हम हिंदी के ग्यारह स्वर देखेंगे। ये हमारी हिंदी की मात्राएं हैं। कौन सी, अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ। हम उस वर्ड को हिंदी में लिखेंगे। अगर इन ग्यारह मात्राओं की साउंड आती है तो वहां पर हम एन का यूज करेंगे, और जहां पर का से लेके अज्ञ तक हमारी साउंड आती है वहां हम ए का यूज करेंगे।
अब जैसे इसमें हमने कार को लिया तो का की साउंड फ़र्स्ट लेटर हमारी किसकी साउंड दे रहा है? का की साउंड दे रहा है। इसी तरह तो उसके आगे हमने रखा ए। इसी तरह आ पेन, अब पेन को लिखेंगे, पेन हमने लिखा हिंदी में, तो पहला लेटर किसकी साउंड दे रहा है? पा को। पा को पा की साउंड दे रहा है, तो पा हमारा क्या है? व्यंजन है, तो यहाँ पर हमने क्या लिखा? ए लिखा। अब अगला आता है हमारा एन एग। अब एग हमारा जो पहला लेटर है वो किसकी साउंड दे रहा है? मात्रा की साउंड दे रहा है, और मात्रा की साउंड दे रहा है तो इसलिए हम उसके आगे रखेंगे एन। इसी तरह एन ऑरेंज, ऑरेंज लिखेंगे। ऑरेंज किसकी साउंड दे रहा है? पहला लेटर हमारा ओ की साउंड दे रहा है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एन। तो बच्चों ये समझ में आ गया होगा, जहाँ पर साउंड वावल की आए, स्वर की आए, वहाँ पर हमें एन रखना है, उस नाउन के आगे हमें एन रखना है। और जहाँ पहला लेटर साउंड जो है कॉन्सोनेंट की दे, तो वहाँ पर हम उसके आगे ए रखेंगे। अब नेक्स्ट है हमारा uncountable nouns do not generally take an article with them. जो अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं, जिनको गिना नहीं जा सकता है, ऐसे नाउन के आगे हम जनरली आमतौर पर आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। जैसे आ वाटर, अब आ वाटर नहीं आएगा बच्चों, आर्टिकल हम इसके आगे नहीं रखेंगे, क्योंकि वाटर क्या है? अनकाउंटेबल है, इसको हम एक दो तीन ऐसे कहकर नहीं गिन सकते हैं, इसको हम माप सकते हैं। इसी तरह अ फ्लोर, अ फ्लोर क्या है? आटा है। अब आटे को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, इसको हम तोल सकते हैं, तो इसके आगे भी हम आ नहीं लगा सकते। इसी तरह आ विजडम, आ विजडम में विजडम क्या है? इसको भी हम गिन नहीं सकते हैं, अनकाउंटेबल है, तो इसके आगे भी हम ए नहीं लगा सकते। इसी तरह आ सैंड, सैंड क्या है हमारी? अनकाउंटेबल है, तो इसके साथ भी हम ए को नहीं रख सकते हैं। तो जहाँ अनकाउंटेबल नाउन हो वहाँ पर हम ना तो ए रख सकते हैं और ना ही एन रख सकते हैं। अब नेक्स्ट रूल है हमारा, we use a with singular countable nouns beginning with a consonant sound. हम ए का यूज करते हैं सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ, जो किसके साथ शुरू हो रहा हो? वावल के साथ शुरू हो रहा हो, लेकिन अगर उसकी साउंड कॉन्सोनेंट है तो हम उसके साथ ए का ही यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने लिया है जैसे आ वन रूपी नोट।
अब यहाँ पर वन क्या है? किससे शुरू हो रहा है? वावल से शुरू हो रहा है। लेकिन ये साउंड किसकी दे रहा है? साउंड के लिए मैंने बोला था बच्चों आपको क्या लिखना पड़ेगा? हिंदी में लिखना पड़ेगा। फिर देखो वन लिखा हमने, वन व, पहला लेटर क्या है हमारा? व से साउंड दे रहा है, तो व हमारा व्यंजन है, तो व, व हमारा कॉन्सोनेंट है, तो इसके आगे हम रखेंगे अ, क्योंकि ये कॉन्सोनेंट की साउंड दे रहा है। इसी तरह आ यूनिवर्सिटी, अब इसके आगे हमने, जबकि यू क्या है हमारा? वावल है, लेकिन वावल साउंड किसकी दे रहा है? हम हिंदी में लिखकर देखेंगे यूनिवर्सिटी। अब यूनिवर्सिटी में पहला लेटर हमारा क्या है? यह है, और यह हमारा क्या है? व्यंजन है, मात्राओं में से नहीं है, तो ये भी कॉन्सोनेंट साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है, तो इसके आगे हम ए को रखेंगे, ना कि एन को। तो जो, जो वर्ड वावल से शुरू होते हैं लेकिन साउंड कॉन्सोनेंट की देते हैं, तो उनके साथ हम ए को लगाते हैं, ए को रखते हैं। Some words beginning with a vowel but not a vowel sound. कुछ शब्द हैं जो शुरू तो वावल से होते हैं लेकिन उनकी साउंड वावल की नहीं होती है। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, जैसे वन, यूजुअल, यूनिट, यूनिफॉर्म। तो आप देख रहे हैं बच्चों कि फर्स्ट जो हम देखेंगे लेटर, फर्स्ट अक्षर जो हम देखेंगे, तो ये फर्स्ट अक्षर हमारा क्या है? वा कॉन्सोनेंट है, तो इसके आगे हम ए वन ही लगाएँगे। अब यूजुअल में या की साउंड दे रहा है तो यूजुअल के आगे भी हम ए लग रखेंगे, और यूनिट, यूनिट भी हमारा क्या है? कॉन्सोनेंट की साउंड दे रहा है, यह है हमारा, तो इसके आगे भी हम ए रखेंगे। इसी तरह यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म में भी हमारा या है, तो इसके आगे भी हम ए ही रखेंगे, आ यूनिफॉर्म। और आ वन, आ यूजुअल, आ यूनिट। तो ये उम्मीद है आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट आता है हमारा एन का use. We use an before beginning of a vowel sound. हम एन का यूज करते हैं अगर साउंड वावल की हो शुरुआत में, जैसे एन अनियन। अब अनियन हम लिखेंगे तो क्या आ जाएगा? ऐसे आ जाएगा। तो साउंड किसकी दे रहा है, किसकी प्रोड्यूस कर रहा है? आ की। तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे? एन, एन आर। अब यहाँ पर एच बच्चों क्या है? साइलेंट है, तो इसमें भी हम ये साउंड किसकी दे रहा है? आ की दे रहा है, तो यहाँ पर भी हम मात्रा की दे रहा है, स्वर की दे रहा है, वावल की दे रहा है, तो यहाँ पर भी हम एन रखेंगे। इसी तरह एग का पहले भी बता चुकी हूँ, एग जो है वावल साउंड देता है, तो इसके आगे हम एन रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा अम्ब्रेला। अम्ब्रेला भी हम लिख कर देखेंगे, लिख कर देखने से हमें साउंड का सही पता चल जाता है। तो अम्ब्रेला लिखा हमने, आ साउंड क्या है? हमारी मात्रा है, वावल साउंड है, तो इसके आगे हम एन रखेंगे।
The letter H is not sounded in some words, instead a vowel sound is present at first. जो लेटर एच होता है वो क्या है, कुछ शब्दों में साउंड नहीं होता है, उसकी आवाज नहीं होती है, वह साइलेंट होता है, जबकि वह शुरुआत में होता है, बिगनिंग में होता है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए दिया गया है एन आर, इसमें भी एच हमारा क्या है, साइलेंट है, तो यहाँ पर हम एच को दरकिनार करके एन लगाएंगे आवर साउंड के साथ, आ की साउंड के साथ। ओनेस्ट, तो यहाँ पर भी एच हमारा साइलेंट है, तो ओनेस्ट के साथ भी हम लगाएंगे an honest. He is an honest boy. अब ये है हमारा हेयर, तो ये भी, इसमें भी एच हमारा क्या है, साइलेंट है। अगला है नेक्स्ट हमारा ओनर, ओनर में भी एच हमारा साइलेंट है, तो यहाँ पर भी हमें वावल साउंड के साथ शुरू कर रहे हैं, तो एन ओनर आ जाएगा यहाँ पर भी, अगर ओनर के साथ हमें यूज करना हो आर्टिकल को। नेक्स्ट रूल है हमारा एब्रीविएशंस में जो शॉर्ट, जो एब्रीविएशंस होती हैं, किसी की शॉर्ट फॉर्म होती हैं, अगर वो कॉन्सोनेंट के साथ भी शुरू हो रही हैं लेकिन उनकी साउंड किसके साथ है, साउंड क्या है उनकी, वावल साउंड है, स्वर की आवाज आती है उनकी शुरुआत में, तो तब हम उनके पहले क्या रखेंगे, एन रखेंगे। जैसे एम पी, अब इसको भी हम लिखकर देखेंगे बच्चों, एम पी। अब यहाँ हमने देखा फर्स्ट लेटर किसकी साउंड दे रहा है, वावल की साउंड दे रहा है, तो इसलिए हमने इसके आगे क्या रखा, एन रखा। इसी तरह एस पी, एस पी को भी लिखकर देखेंगे हम हिंदी में, एस पी। अब यहाँ पर फर्स्ट लेटर हम देखेंगे ए आ रहा है, हमारी मात्रा आ रही है, तो इसके आगे भी हम एन को ही, एन को ही रखेंगे। अब नेक्स्ट रूल है हमारा, but if consonants begin with a consonant sound they take a before them. यदि कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट साउंड के साथ शुरू होता है, यदि कोई एब्रीविएशन कॉन्सोनेंट साउंड के साथ शुरू होती है तो उसके आगे हम ए ही रखेंगे, जैसे पी एच डी। तो यहाँ पर पी फर्स्ट लेटर की साउंड क्या है, पी है, पा से शुरू हो रहा है तो पा हमारा क्या है, कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है, तो इसके आगे हम रखेंगे ए। इसी तरह बी एड, बी एड, तो यहाँ पर भी साउंड किसकी आ रही है बच्चों, कॉन्सोनेंट की आ रही है, ब हमारा क्या है, व्यंजन है, मात्रा नहीं है, तो इसके साथ भी हम क्या रखेंगे, ए ही रखेंगे। तो ये हमारा पार्ट वन था आर्टिकल का, और बाकी पार्ट टू हम कल करेंगे बच्चों। I hope आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक एंड शेयर करेंगे। Thanks.